Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So 2024 में अगर आप internship करना चाहते हैं, internship लेना चाहते हैं rbi से, reserve bank of India से, तो अभी इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं। एंड साथ में मैं आपको बताऊंगी कि rbi के अगर आप internship करना चाहते हैं rbi से, देन इसमें आपको अप्लाई कब से कब तक करना होता है, क्योंकि ये जो internship प्रोग्राम है ये हर साल चलता है, तो हर ये इस साल के लिए नहीं है। आप कभी भी जैसे ही इसके eligibility क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं आप rbi internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सारे पॉइंट्स तो मैं आपके इस video में क्लियर करने ही वाली हूँ, साथ में आपको इसकी ऑफिशियल साइट पर ही ले जाऊंगी एंड वहां से आपको इसके बारे में जानकारी दूंगी। ये जो internship है ये फ्री है, आपको अप्लाई करने के लिए इसमें कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं है, कोई फीस पे नहीं करनी है एंड पेड internship है। आपको इसमें बीस हजार पर मंथ स्टाइपेंड भी मिलेगा। तो बीस हजार पर मंथ ऑल इंडिया से इसके लिए जो स्टूडेंट हैं, कैंडिडेट हैं, eligibility रखेंगे। क्या क्या eligibility कंडीशंस हैं हम आगे video में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप 2024 में rbi internship लेना चाहते हैं देन आप video को कंटिन्यू रखिए। Video अच्छा लगे लाइक एंड share कीजिएगा। चलिए इसकी ऑफिशियल साइट पर चलते हैं। तो अभी हम भारतीय रिजर्व बैंक की, reserve bank of India की ऑफिशियल साइट पर हैं एंड आप यहाँ पर देख रहे हैं समर प्लेसमेंट्स, ठीक है। और ये जो समर प्लेसमेंट यानी ये जो अपॉर्चुनिटी है ये ऑफर की जा रही है डोमेस्टिक एंड फॉरेन, जो इंडिया में है उन स्टूडेंट के लिए भी और जो फॉरेन स्टूडेंट हैं उनके लिए भी रहती है, ठीक है। तो डोमेस्टिक स्टूडेंट्स जो रहेंगे उनके लिए क्या eligibility कंडीशन है, अप्लाई करने के लिए फॉर्मेट वगैरह सारा सब कुछ इसमें दिया गया है। The Reserve Bank of India invite applications from eligible candidate for summer placement in various offices of the bank. All India में अलग-अलग जो ऑफिसेज हैं rbi के, वहां पर आपको ये internship करने का मौका मिलेगा। Who can apply, तो इसमें अप्लाई कौन कर सकता है, क्योंकि सबसे पहले हम इसकी eligibility कंडीशन ही देखेंगे, उसके बाद हम इसके सारे पॉइंट्स क्लियर करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए student pursuing post graduate course, integrated 5 year course in management, statistic, law, commerce, economic, econometrics, banking, finance and 3 year full time professional bachelor degree in law, ये आप अगर कर रहे हैं देन आप इसके लिए एलिजिबल हैं। Student who are currently in the penultimate year of their course can only apply for the summer placement, ठीक है। अब इसके लिए आप जो फॉरेन हैं उनके लिए अलग से फॉर्मेट दिया गया है।
हाउ टू अप्लाई, तो एलिजिबल कैंडिडेट, अगर आपने इनमें से कोई भी जो कोर्सेज यहाँ मेंशन किए गए हैं, आपने ये कोर्स किए हुए हैं, तो आप ये internship ले सकते हैं। अप्लाई करने के लिए ये लिंक आपको यहाँ पर दिया गया है, अप्लाई कर सकेंगे। 15 अक्टूबर से एप्लीकेशन स्टार्ट है, 15 दिसंबर इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट है। फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 2023 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। ऑफ द प्रीवियस, अब देखिए पूरे साल यानी हर साल ये internship रहती है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, यहाँ आप देख ही रहे हैं। Of the year of for internship starting from April of next year, जैसे कि आप 2024 में अगर ये internship करना चाहते हैं और ये internship आपकी summer placement है, सो अप्रैल से स्टार्ट होती है, तो आप जिस ईयर में करना चाहते हैं उसके प्रीवियस ईयर के पंद्रह यानी अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे अभी आप देख रहे हैं 2024 में आप करना चाहेंगे तो अभी इसके एप्लीकेशन रनिंग है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप 2025 में internship लेना चाहेंगे ना, तो उस टाइम आपको 2024 के अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आपको लिंक एक्टिव हो जाएगा, वहां पर आप अप्लाई कर सकेंगे। ओके, अब यहाँ पर आपको ऑफिसेज की लिस्ट दी गई है, कहाँ कहाँ पर सेंटर है, स्टेट वगैरह सब कुछ यहाँ पर rbi के बारे में बता दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस देख सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, फोटोग्राफ वगैरह किस तरह से आपको अप्लाई करना है वो दिया गया है, जनरल रूल्स यहाँ पर बताए गए हैं। अब इसमें आपको जो इनको जो इंटर्न्स लेने हैं, सिलेक्ट करने हैं, वो 125 स्टूडेंट ही यहाँ पर सिलेक्ट करने हैं। तो बहुत से स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई करेंगे, उनमें से सिर्फ 125 यहाँ पर आ, करेंगे सिलेक्ट। एंड इसका जो आपका in the month of January February of the following year, तो इसमें जो आपका सिलेक्शन रहेगा प्लेसमेंट एवरी ईयर रहता है और ये आपका जनवरी फरवरी में आपको कंफर्म कर दिया जाता है। The interview for the short listed candidate will be held at the office as indicated. तो इसमें आपका एक इंटरव्यू होगा। The short listed outstanding candidate will be required to bear the travel cost of journey to the office RBI, आपको पहुंचना रहता है, ठीक है। ये फरवरी मार्च में यहाँ पर communicated in the month of February और March. Selected out station candidate will be, यहाँ पर आपका जो रहेगा एसी सेकंड, जो आउट स्टेशन कैंडिडेट हैं वो AC second tier return fare by rail from the place of his her institute of the place, तो ये भी यहाँ पर आपको दिया जा रहा है। And declaration of secrecy duration यहाँ पर normally the period of placement will be for maximum of three month during the period from April to July.
ठीक है, मैक्सिमम थ्री मंथ का यहाँ पर रहेगा। The period will be reduced and extend, कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम यहाँ पर थ्री मंथ का रहेगा। और पर मंथ आपको यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड दिए जा रहे हैं, बीस हज़ार दिए जा रहे हैं। और अगर आप मैक्सिमम थ्री मंथ की भी internship यहाँ पर करते हैं तो आपको साठ हज़ार यहाँ पर आपको स्टाइपेंड मिल जाता है। ओके, सो ये यहाँ पर हमने इंडियन का देख लिया। अब ये फॉरेन स्टूडेंट के लिए यहाँ पर दिया गया है eligibility कंडीशंस एंड किस तरह से अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए भी आपको इसमें ये लिंक दे दी गई है। इस लिंक पर हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्मेट ओपन हो जाएगा। उस फॉर्मेट को आपको फिल करना है, सबमिट कर देना है। Online applications for RBI summer internship scheme, ठीक है। और यहाँ पर आप डेट भी देख रहे हैं, पंद्रह दिसंबर इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट है। ओके, ऑल द डेट तो यहाँ आप ये पढ़ सकते हैं। इसके बाद आपको ये फॉर्मेट आप देख रहे हैं, ये आपको यहाँ पर सेंड कर देना होगा फिल करके, जो भी यहाँ पर बेसिक था, और उसके बाद आप ये कैप्चर फिल करेंगे एंड देन सबमिट कर देंगे। सो, अगर आप internship लेना चाहते हैं, वैसे 125 स्टूडेंट ऑल इंडिया से सिलेक्ट किए जाने हैं, तो जितना जल्दी हो सके आप इसमें अप्लाई कर दीजिए। और 2025 में अगर आप करना चाहेंगे तो 2024 के अक्टूबर टू दिसंबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। एंड इस तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और वन मोर क्वेश्चंस की अगर आप कोर्सेज से रिलेटेड वीडियोस चाहते हैं या आप गवर्नमेंट स्कीम internship, तो आप मुझे comment करके बता दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मैं उसी टॉपिक पर वीडियो अपलोड करूंगी। Thanks for watching.